बिस्मिल्यार्यमानरहीम, असलामु आलेकुम। आज मैं बना रहे हूं चिकन हाट और सॉल्ट जूप। उसके लिए मैंने लिया है एक पाउ चिकन और यह मैंने कड़ाई चुले पर रख दी है, चार गिलास पानी डालकर। तो इसमें मैं एक पाउ चिकन 250 किराम यह डाल और यह बढ़ाए बढ़ाई लप्ताइब दार्चिन यह डाल दूगी। अब बड़ी लाइची एक चंद काली मिर्चे हैं यह डालकर और नमक डाल दूगी। और यह डालकर मैं यह डालकर ने चिकन को गला लूगी। तो यखनी हो गई है तैयार मैंने चिकन निकाल लिया है चिकन निकाल को पीसिस बना लिये है छोटा-छोटा तो मैं वह डाल रहे हूं इस तरह से मैंने बना लिया है कर लिया इसको चिकन को अब मैंने एक मैंने लिथी गाजर वो डाल रहे हूं एक लिथी मैंने शिमला मिल्च तो मैं आप इसमें बंगो भी डाल सकते हैं और डालते भी हैं मैं नहीं मुझे अच्छी नहीं लगती इसलिए मैंने नहीं डाली बच्चे मेरे नहीं खाते हैं यह भी पतनी कैसे खाएंगे क्योंकि उन्हें सब्जी वगर वेजी टेबिल अच्छी नहीं लगती कोई वह मेरे चैनल पर यखनी वाला सूप है वह अच्छा लगता उन्हें ज्यादा तर मैं वह बनाती हूं लेकिन यह मैं कभी-कभी बना लेती हूं यह मैं पांच मिन्ट तक इसको पकाऊंगी थोड़ा सब्जी पकजाएं नमक मैंने डाल दिया तो उस वक अगर कम या लगे तो आप अपनी टेस्ट के मताबिक डाल सकते हैं और इस वक यह हाफ टी स्पून में डाल रही हूं ब्लेक पेपर काली मिर्च यह यह भी हम कम ज्यादा कर सकते हैं मिर्च को क्योंकि अभी हम चिली सोस डालेंगे और सोया सोस डालेंगे तो उनमें होता है मैंने तीन चमच टेबिल स्पून कॉर्ण फ्लावर के गोल लिया है और मैं यह मिक्स करूंगी दो टेबिल स्पून के करीब में डालूंगी सोया सोस दो ही चमच में सिर्केके डालूंगी एक चमच में डालूंगी चिली सोस आप सोस यह जो होते हैं यह आप बाद में उपर से भी डाल कर खा सकते हैं आपने टेस्ट के मताबिक नमाक और मिर्च बिलेक पेपर जो होती है ओपर से भी आप डाल सकते हैं इस टाइम अब यह तैयार हो चुका है आज मैं बिलकुल हलकी कर दूंगी और एक अंड़ा फेट कर इसमें डाल दूंगी मैंने एक अंड़ा डाल दिया है तो शूप हो गया है तयार यह देखें यह अंड़े की यह नजर आ रहा है तो यह इस तरह नजर ज्यादा फेटे नहीं इसमें इसमें आराम से इसे डालते हैं तो यह डिजाइन थोड़ा अच्छा सा बन जाएगा दिखने में अच्छा लगेगा यह इस तरहां से यह तो हमारा सूप बन कर हो गया है तयार बहुत आसानी से और बहुत जटपट आप इस तरदिया हैं आप यह आप खुद भी पिएं और बच्छों को भी पिलाएं बहुत फाइड़े मंद होगा तो हम किसी और रेसीपी में मिलेंगे अल्ला हाफिस